तो ये है कैम्प आफिस जम्मू का जो की बहुत ही प्यारी लोकेशन है और यहाँ पे आज मैं जॉइन करने वाली हूँ हेलो फ्रेंट्स वेलकम एंड वेलकम बैक तुदी चैनल तो आज है 30 जून और हम लोगो गए हैं रेडी जा रहे हैं जॉइनिंग के लिए जम्मू दिखाते हूँ तो फ्रेंट्स यह है यहां का हमारा न्यू घर और वो जो उपर दिख रहा है वो हमारा वाला पोर्शन है और यहां पे फ्लैट सिस्टम नहीं है जैसे कि फ्लैट मिल जाती है अलग से घर हैं लोगों के नॉमल उन्होंने उपर वाला पोर्शन या नीचे इस तरीके से रेंट पे दिये हुआ है और यहाँ पे जो एक घर बनाने का पैटर्न है ना बहुत अच्छा है मतलब ऐसे नहीं बोल सकते कि आप जगा को प्रॉपरली कंज्यूम कर रहे हो बट एक होता है ना यार एक ड्रीम हाउस तो उस तरीके से यहाँ पे कंस्ट्रक्शन होती है मैं आपको आगे व्लाग्स में दिखाऊंगी जितने भी यहाँ पे न्यू कंस्ट्रक्शन हो रही है बहुत ही सुन्दर लग रहे हैं वो घर और यहाँ पे जो है हमारी गाड़ी थोड़ा सा अंदर है गली से पैदल आने के लिए तो बहुत एज़ी है बट गाड़ी लाने के लिए हमें थोड़ा सा पत्ती गलियों में से निकलना पड़ता है जो कि थोड़ा सा में अज़स्ट करना है बट कोई शू नहीं है क्योंकि यहाँ के लोग बहुत अच्छी है जगा बहुत अच्छी है और ओवरॉल यहाँ लाइफ निकालनी है तो यार जब जगा सब कुछ सही मिलेना तो बहुत अच्छा लगता है थोड़े बहुत एज़स्टमेंट तो कर लेंगे कोई शू नहीं है और मैं एक चीज़ कहूंगी कि यहाँ पर मतलब मैं ओवरॉल बहुत ज़्यादा हैपी हूँ और बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं हो रहा है जो भी लॉस हुए है पटना छोड़ने की वज़े से मुझे और मैं सबी लोगों को यही कहूंगी कि यार सब को होता है कि हमें अपने घर के पास पहुँचना है तो भाई अच्छे से महनत करो अच्छे से पढ़ाई करो ताकि क्योंकि अब सब कुछ रैंक पर डिपेंड करता है ताकि अच्छी रैंक आए और आपको आपकी होम टाउ उनके पास जो है जॉब मिल जाए जो है हमारे घर के पास वाला एम्स मिल जाए तो उससे जो है बैटर क्या ही होगा तो बस आपको अच्छे से महनत करनी है सारी चीज़ें छोड़ देनी है जब तक आप अपने टार्गेट को अच्छीव नहीं कर लेते हो सारे मतलब लोग ने यह चीज़ फील करी है शादी के बाद, बचे के बाद बहुत मुछलो जाता है बुक उठाना और यह है यही कहूंगी अच्छे से महनत करो, अच्छे से पढ़ाई करो, अपने टागेट को अच्छीव करो, अच्छे से इंजॉय करो, यहाँ का तवी ब्रिज, और नीचे से तवी नदी बहती है, तो बस हम लोग तवी ब्रिज क्रॉस करेंगे, और पहुँचने वाले हैं, एम्स इम्स जम्मू का कैम्प आफिस है ये जो की बक्षी नगर में है और यहीं पे अभी जॉइनिंग से रिलेटेड सारे काम यहीं हो रहे हैं मतलब सारे डॉक्यूमेंट रिलेटेड काम सब कुछ इधर है तो आज मैं यहां पे जॉइन करने वाली हूं और लोकेशन बहुत प्य जाहे हैं एक प्रेंड थेडिक अल्यावीी थेमी थेलेटेड देखंगास देखे हैं और दिखाती हूं मैं आपको सारे समान आया है पहले आप क्लिप देख लीजेए जब समान बाहर आ रहा था और ऊपर धिरे-धिरे करके लाया गया लिफ्ट वगरेर कुछ है नहीं तो तो एक-एक समान को सब लोग लेके आए हैं, बच्चों ने भी हेल्प करी है, थोड़ा-थोड़ा मैंने भी हात लगाया, इस तरीके से था, दो भेया लोगी कितना करेंगे, बहुत सारे लोगों ने हेल्प करी, और समान बहुत सारा है, तो आप लोग तब तक गो क्लिप दे क्पला बच्छों लुड़ा, देस तरीके से फिल्ड लोगा चेहई, वह हैं, जर इन्न को सबस्वेरा, भी हैज़ा-थक्तर लोग है, आद तरीके से फ्लब लोगे तब ए देमार दीए, यह हैं झाल सब्सक्तर लोगफ़ा है, वह हैं जोग प्या पैद कर दोत सबरा है, प यह देखो मेरी कुछ अस्तवियस्त सी किचन कबाड़ यह देखो यहां पर बड़ा है सामान और यह टीवी जो है हमने ओपन करवा लिये चेक करने के लिए तो टीवी एक दम मस्क और यह लग गए हैं हमारे दो बैट एक बैड इदर एक बैड इदर यह रही ट्रैसिंग डेबल और इतना सारा कच्ड़ा यह मंकू पापू ही चे गए हैं तो अल्मूस्ट समान जो है हमारा उपर आ चुका है और जो गाड़ी वाले भहिया हैं उनको वापस डैली निकलना है तो मैं यहां पर थोड़ी सी चाय ब बहुत अच्छी थी मतलब बैस्ट थी यार अभी तक के लिए हमने दो बार हमने पर्सनल यूज कर ली एक दो बार लोगों के लिए हमने रिकमेंड किया तो अगर आपको भी इनकी कोरियर सर्विस चाहिए है इनका जो नाम है एवन कारगो मैं उनकी कॉंटेक्ट डिटेल यहां डाल दूँगी तो आप जो है इनसे अपना समान मूव कर आ सकते हैं बहुत सही सर्विस है हमारा कोई भी समान टूटा फूटा नहीं है और बहुत ही सेफटी के साथ आ चुका है घर में और यह व्लोग थोड़ा सभी पसंद आया है तो लाइक ज़र कर दीजेगा शे कर दो